कल फुटबॉल के सारे के सारे मैचेस हमने वन साइडेड विन किए, उससे मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ। आप कितने खुश हो? कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला, आप कमेंट करके अपनी खुशी जाहिर कर सकते हो। Hi and hello friends, welcome to our YouTube channel. तो इस वीडियो में जो हम मैच कवर करेंगे, इंडियन सुपर लीग का फुटबॉल मैच कवर करेंगे और ये फुटबॉल मैच खेला जाएगा ईस्ट बंगाल एफसी और जमशेदपुर एफसी के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को टीम में लेकर चलना है और उन ग्यारह में से किसको कैप्टन और किसको वाइस कैप्टन देना है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में कंप्लीट दी जाएंगी, आप वीडियो को ध्यान से देखना। और हाँ दोस्त, आज के मैच में है ऐसे प्लेयर जिनका सिलेक्शन काफ़ी लेस है और रिकॉर्ड वाइज वो प्लेयर काफ़ी शानदार है। अब उन प्लेयर्स को किस रणनीति के अनुसार हमें अपनी ग्रांड लीग की और स्मॉल लीग की टीम में लेकर चलना, वो सारी रणनीति मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसी वीडियो में बताऊंगा, आप वीडियो को ध्यान से देखना। उससे पहले हम इन दोनों टीम का हेड टू हेड मैचेस पर नजर डालेंगे और वहां से यह पता करेंगे कि जब ये दोनों टीम आपस में खेलती हैं तो किस टीम के पास मैच को विन करने का चांसेस हाई रहते हैं। तो चलिए पहले हम इस स्टेप को ही क्लियर कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इन दोनों टीम के बीच में लास्ट छः हेड टू हेड मैच खेले गए हैं और छः में से ईस्ट बंगाल ने इस टीम के सामने दो मैच विन करे हैं, दो मैच ड्रॉ भी खेले हैं और दो मैच में लॉस का सामना भी किया है। अटैकिंग वाइज 1.2 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस वाइज 1 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। कहने का मतलब जब भी दोनों टीमें एक दूसरे के सामने खेलती हैं तो दोनों टीम की तरफ से रिजल्ट फिफ्टी फिफ्टी देखने को मिलता है। दोनों टीम ने दो दो मैच विन कर रखे हैं, दो दो मैच ड्रॉ भी खेले हैं और दो दो मैच लॉस भी कर, और अटैक और डिफेंस भी बराबर ही देखने को मिलता है। अब हम बात करें जो पिछला मैच दोनों टीम के बीच में खेला गया, वो मैच जमशेदपुर एफसी इस टीम के सामने टू वन से विन कर गई। उस मैच में ईस्ट बंगाल का एक गोल आया और दो गोल जमशेदपुर ने किए। लेकिन उससे पिछले मुकाबला फिर इन दोनों टीम के बीच में अगेन खेला गया और उस मैच को ईस्ट बंगाल थ्री वन से विन कर गई। तीन गोल ईस्ट बंगाल ने किए और डिफेंस से एक गोल कंसीड किया और एक मैच जमशेदपुर एफसी ने इस टीम के सामने वन जीरो से विन किया और एक मैच दोनों टीम के बीच में अटैकिंग ड्रॉ खेला गया और उससे पिछले दो मैच आप देख सकते हो ईस्ट बंगाल ने कितना अच्छे से परफॉर्मेंस करके दिखाया, एक टू जी वन से विन किया, एक डिफेंसिव ड्रॉ खेला। तो परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो ईस्ट बंगाल जमशेदपुर एफसी के सामने अच्छा खासा फुटबॉल खेलती है, अटैक वाइज भी अच्छा करती है और डिफेंस से भी कभी कभी गोल कंसीड करती है, कभी कभी गोल भी नहीं कंसीड करती। तो इस तरह इन दोनों टीम के बीच में रिजल्ट देखने को मिलता है। लेकिन आज का जो मैच खेला जाएगा वो ईस्ट बंगाल के होम ग्राउंड में यानी कोलकाता में मैच खेला जाएगा और होम टीम का काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज रहता है फुटबॉल में और मैं उम्मीद करता हूँ कि ईस्ट बंगाल इस मैच में अच्छा करे। वैसे जमशेदपुर एफसी भी कोई हल्की टीम नहीं है, काफ़ी अच्छी अटैकिंग टीम है और अटैकिंग फुटबॉल के लिए ये टीम जानी जाती है। लेकिन इस बार डूरंड कप का फाइनल मैच ईस्ट बंगाल ने खेला और उस डूरंड कप में अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके दिखाया था। तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं ईस्ट बंगाल इस मैच में अच्छा करेगी, तो इसीलिए मैं इस मैच में एक slightly favourite team East Bengal को मान के चलता हूं। लेकिन हम बात करेंगे दोनों टीम का जो रिसेंट फॉर्म है उसका अनुसार दोनों टीम का अटैकिंग परफॉर्मेंस कैसा है और डिफेंस को लेकर रिसेंटली कौन सी टीम मजबूत है। तो चलिए सबसे पहले हम ईस्ट बंगाल के रिसेंट फॉर्म को ही देख लेते हैं। तो दोस्त ईस्ट बंगाल ने रिसेंट के छः मैच खेले हैं और छः मैच में से इस टीम ने तीन मैच जीते हैं और दो मैच में ड्रॉ का सामना किया, एक मैच इस टीम ने लॉस भी किया। अटैक वाइज 1.5 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस वाइज 1.3 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। तो फिलहाल टाइम पर अगर इस टीम का रिजल्ट देखें तो अधिकतर मैच या तो ये टीम विन करती है या मैच को ड्रॉ खेलती है, लेकिन जल्दी से लॉस नहीं करती और अटैकिंग परफॉर्मेंस भी काफ़ी शानदार, हर मैच में गोल कर देती है और डिफेंस थोड़ा सा वीक है, गोल कंसीड करने का एवरेज रखती है। अब हम बात करें जो पिछला मैच मोहन बगान जायंट के सामने ये टीम वन जीरो से हार गई थी, वो एक फाइनल मैच था डूरंड कप का, उस मैच की टीम हार गई। लेकिन उससे पिछले जितने मैचेस इस टीम ने खेले हैं आप देख सकते हो, नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड के सामने अटैकिंग ड्रॉ खेली, बाद में मैच पेनल्टी तक गया, पेनल्टी में भी विन कर गई। फिर यहाँ से गोकुलाम के सामने जो कि आई लीग की एक टीम है उसके सामने टीम टू वन से विन की है। फिर यहाँ से वन जीरो से विन किया, उससे पिछले दो मैच इस टीम ने अटैकिंग ड्रॉ खेले, दोनों मैच में इस टीम ने दो दो गोल स्कोर किए, डिफेंस वाइज भी दो दो गोल कंसीड किए। तो यहाँ से आप ये अंदाजा लगा सकते हो कि ये टीम अटैकिंग वाइज तो अच्छा कर लेती है, लेकिन डिफेंस वाइज थोड़ी सी वीक है, हर मैच में गोल कंसीड करने का एवरेज रखती है। ओके, तो अब हम बात करते हैं जो सेकंड टीम है जमशेदपुर एफसी, उस टीम का रिसेंट फॉर्म कैसा है तो चलिए देखते हैं। तो दोस्त जमशेदपुर एफसी ने रिसेंट के छह मैच खेले हैं और छह मैच में से इस टीम ने दो मैच में जीत हासिल की, बल्कि चार मैच में लॉस का सामना भी किया। अटैकिंग वाइज 0.7 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस वाइज 2.7 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। कहना का मतलब दोस्त अधिकतर मैच इस टीम ने लॉस ही करे हैं। और आपके लिए बता दूं इस बार डूरंड कप में ये टीम भी खेली थी, लेकिन अपने सेकंड क्लास प्लेयर के साथ खेली थी, फर्स्ट क्लास प्लेयर के साथ नहीं खेलेगी। तो इस तरह का इसका रिजल्ट आया था। अब हम बात करें जो पिछला मैच डूरंड कप में बेंगलुरु एफसी के सामने टीम वन जीरो से हार गई थी, उससे पिछले मुकाबला मोहम्मदीन जो कि एक मतलब इंडियन सेकंड डिवीजन की सेकंड बेस्ट टीम मानी जाती मोहम्मदीन, उसके सामने सिक्स जीरो से हार गई। फिर इंडियन नेवी के सामने टीम जरूर वन जीरो से विन की, फिर फाइव जीरो से मुंबई सिटी के सामने हार गई, फिर बेंगलुरु के सामने अगेन हार गई और गोकुलाम के सामने टीम थ्री टू से मैच को विन भी की है। तो परफॉर्मेंस अगर हम रिसेंटली जमशेदपुर एफसी का देखें तो काफ़ी गंदा देखने को मिलता है, अटैक वाइज भी और डिफेंस वाइज भी। तो इसीलिए मैं इस टीम को एक हल्की टीम आज के मैच में मानकर चल रहा हूँ। लेकिन हम आज के मैच में ये बात करेंगे कि जो जमशेदपुर एफसी है वो अपने फर्स्ट क्लास प्लेयर के साथ खेलेगी, लेकिन डूरंड कप में सेकंड क्लास प्लेयर के साथ खेली थी। तो कहीं ना कहीं एडवांटेज तो आज के मैच में रहेगा कि शायद अच्छा कर पाए जमशेदपुर एफसी। तो दोस्त अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए, मतलब इस मैच को कौन सी टीम जीतनी चाहिए और इस मैच में एग्जैक्टली कितने गोल होने चाहिए। तो चलिए अब इस मैच को हम प्रेडिक्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इस मैच का स्कोर लाइन निकालने से पहले मैं आपको इन तीनों फॉर्मेट को समझाऊंगा और इन तीनों फॉर्मेट में जो टीम फेवरेट रहेगी वो आपकी आज के मैच की फेवरेट टीम रहेगी। ओके, वो आपके सामने भी रहेगी। तो पहले हम दोनों टीम के पॉइंट टेबल के अनुसार कंपेयर करेंगे। दोनों टीम का हमने हेड टू हेड मैचेस देखे उसके अनुसार दोनों टीम को कंपेयर करेंगे, और दोनों टीम का हमने रिसेंट फॉर्म देखा तो रिसेंट फॉर्म के अनुसार दोनों टीम को कंपेयर करेंगे। तीनों फॉर्मेट में दोनों टीम में से जो बेटर रहेगी वो आपके सामने रहेगी। देखो पिछले सीजन का पॉइंट टेबल बताता हूँ, क्योंकि इस सीजन में इस आईएसएल का स्टार्टिंग का मैचेस है। ओके, तो दोनों टीम ने अभी तक एक भी मैच नहीं खेला। पिछले सीजन ये दोनों टीमें इस लीग की आप मान सकते हो मिड बॉटम टेबल टीम थी, मतलब ना ही बॉटम थी ना ही, मतलब आप मान सकते हो कि एक की पोजीशन सिक्स थी, एक की एक की एट थी। तो इस तरह पोजीशन थी, दोनों टीम इतना बेटर अच्छा मतलब पिछले सीजन बेटर नहीं कर पाई। ओके, तो यहाँ पर बराबर की टीम थी। हेड टू हेड के अनुसार देखा गया कि जब भी दोनों टीम आपस में खेलती है दो दोनों टीम की तरफ से रिजल्ट रहता है फिफ्टी फिफ्टी, क्योंकि दोनों टीम ने दो दो मैच खेले हैं और दो दो मैच सॉरी विन करे हैं, ड्रॉ खेले हैं, लॉस भी करे हैं। तो इस तरह हमें हेड टू हेड के अनुसार देखने को मिलता है। दोनों टीम का हमने रिसेंट फॉर्म देखा तो ईस्ट बंगाल ने रिसेंटली परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा करके दिखाया है, अटैक वाइज भी और डिफेंस वाइज भी। रिसेंटली हमने देखा कि जमशेदपुर एफसी इतना बेटर परफॉर्मेंस नहीं कर पाई है पिछले छः मैचेस में। तो इस तरह आप कंपेयर कर सकते हो जो दो चीज़ से। एक चीज़ आप ये मान सकते हो कि ईस्ट बंगाल ये मैच कोलकाता में खेलेगी जो कि इस टीम का होम ग्राउंड में, तो उसका एडवांटेज रहेगा। दूसरी बार जो ईस्ट बंगाल की टीम है ना, उसने इस सीजन में कुछ नए प्लेयर्स को साइन किए जो काफ़ी शानदार है और इस टीम के डिफेंस और मिडफील्डर को मिडफील्ड को काफ़ी अच्छा से इम्प्रूव करते हैं। तो मैं इसीलिए ईस्ट बंगाल को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। ओके, तो मुझे तो तीनों फॉर्मेट का अकॉर्डिंग देखा जाए तो मुझे ईस्ट बंगाल बेटर लग रही है as compare to Jamshedpur FC. तो फाइनली दोस्त अब इस मैच के स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए, क्या हो मतलब कितने गोल होने चाहिए। तो मेरा मानना यह है कि दोस्त कहीं ना कहीं इस मैच में दो गोल तो ईस्ट बंगाल कर देगी और शायद जमशेदपुर एफसी जो कि एक अटैकिंग टीम मानी जाती है और इससे एक गोल की उम्मीद हम कर सकते हैं। तो इसलिए मैं इस मैच में जो स्कोर लाइन प्रेडिक्शन रखता हूँ इस मैच की वो है टू वन, मतलब एक बोथ टीम टू स्कोर। अब टू वन की प्रेडिक्शन के अनुसार हमें इस मैच में अपनी फैंटेसी को टीम को क्रिएट करना है, उनमें किसको कैप्टन देना किसको वाइस कैप्टन देना, तो ये जानने से पहले मैं आपको दोनों टीम की पहले पॉसिबल लाइनअप दिखाऊंगा और प्लेयर का स्टैट्स दिखाऊंगा। लाइनअप के अनुसार हमें कैसे अपनी टीम में प्लेयर्स को चुनना होता है और उनमें से किसको कैप्टन देना होता है किसको वाइस कैप्टन देना होता है, ये अब आपके लिए जानकारी दी जाएंगी। क्योंकि अब तक जो इन्फॉर्मेशन दी है वो टीम को लेकर दी है कि कौन सी टीम विन करेगी और कितना गोल करके इस मैच को जीतेगी। तो यही चीज़ मैंने आपको अभी तक समझाई है, क्योंकि जब हम एक फैंटेसी की टीम क्रिएट करते हैं तब हमारे माइंड में ये चीज़ होनी चाहिए कि वीक और स्ट्रॉन्ग कौन सी टीम है। तो यही चीज़ मैंने अब तक आपको समझाई है। अब दोनों टीम की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर का स्टैट्स के अनुसार प्लेयर्स की जानकारी दी जाएगी। ओके, तो चलिए सबसे पहले अब हम नज़र डालते हैं ईस्ट बंगाल एफसी की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर स्टैट्स पर। और हाँ दोस्त, ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक का बटन जरूर क्लिक कर देना, और लाइक का जो टारगेट है इस वीडियो के अंदर वो ढाई सौ, ओके, तो आप इसको कंप्लीट जरूर कर देना। तो चलिए अब देखते हैं पॉसिबल लाइनअप। तो ईस्ट बंगाल की पॉसिबल लाइनअप आपको इस प्रकार देखने को मिलेगी। इस लाइनअप के अनुसार हमें किस किस प्लेयर को अपनी टीम में एज ए प्लेयर के तौर पे पिक करके चलना है। बात करें गोलकीपिंग सेक्शन से, तो यहाँ से Kamaljeet Singh as a goalkeeper खेलते नजर आएगा आज के मैच में, तो आप चाहे तो अपनी टीम में इन्हें रिकमेंड कर सकते हो, ओके। और मेरे पास इसको लेने की वजह है, क्यों? क्योंकि मैंने देखा कि ईस्ट बंगाल डिफेंस से गोल कंसीड कर देती है और जमशेदपुर एफसी अटैकिंग गेम खेलती है, तो कहीं ना कहीं गोल सेव करने का चांसेस सिंह साहब के पास ज़्यादा रहेंगे, तो इसलिए मैं इनको लेकर चला हूँ, ओके। हम बात करें इस टीम की तरफ से जो डिफेंडर देखने को मिलेंगे आपको, राइट बैक में देखने को मिलेगा खाबरा, और यहाँ से एलसी सेंटर बैक और पार्डो भी सेंटर बैक खेलते नजर आएगा, और यहाँ से Mandar Rao as a left back खेलते नजर आएगा। देखो मैं लेफ्ट और राइट दोनों बैक को पिक करके चलाऊंगा, यहाँ से खाबरा और मंदार राव दोनों को, ओके। अगर आपको सेंटर बैक एक लेना है तो यहाँ से एलसी को सजेस्ट मतलब मैं करूँगा, क्यों? क्योंकि थोड़ा सा हेडर में ये स्ट्रॉन्ग है। इस सीजन में आईएसएल खेला नहीं है, लेकिन ये फर्स्ट टाइम आईएसएल खेलेगा, तो फर्स्ट मैच में किसी भी प्लेयर का गोल आना बहुत ही मुश्किल रहता है, क्योंकि इतने जल्दी से आईएसएल को कैचअप नहीं कर पाएगा। तो इसलिए मेरा पहला सजेशन रहेगा खाबरा, सेकंड सजेशन रहेगा यहाँ से मंदार राव। तो इन्हीं दो को मैं लेकर चलूँगा, बाकी आप ट्राई भी कर सकते हो, मैं इनको नहीं लूँगा, ओके। अब हम बात करें सेंट्रल मिडफील्डर के तौर पर देखने को मिलेंगे जो आपको यहाँ से बोर्जा हरेरा और यहाँ से क्रिस्पो, दोनों डिफेंसिव वर्क अच्छा खासा कर लेते हैं और दोनों के पास काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहेंगे इस मैच में अटेम्प्ट ऑन टारगेट करने का, ओके। और मैं आपको बता दूं गोल असिस्ट के लिए तो जाना नहीं जाते इस पोजीशन के प्लेयर, लेकिन ये वो हैं जो अपने दम पर अच्छा खासा करते हैं, और मेरा सजेशन रहेगा कि आप बोर्जा हरेरा और क्रिस्पो दोनों को अपनी टीम में लेकर चलें, ओके। फिर हम बात करें एज ए नंबर टेन इस टीम के लिए खेलते नजर आएगा शिवेरियो, तो इनको मैं जरूर लेकर चलूंगा। महेश नौरैम सिंह भी आपको खेलते नजर आएगा, अब इनको लेना नहीं लेना वो देखने वाली बात रहेगी, क्योंकि ये फॉरवर्ड लिस्टेड है और फॉरवर्ड में हमें इससे बेटर ऑप्शन मिल रहे हैं, तो इसलिए इनको ड्रॉप करना पड़ेगा। क्लेटन सिल्वा एक ऑब्वियसली ईस्ट बंगाल एफसी का एक टॉप क्लास प्लेयर है, तो इनको लेकर चलेंगे। यहाँ से नंद कुमार शेखर आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन नब्बे मिनट खेलने का चांस इसके पास कम रहेंगे, तो इसलिए मैं इनको नहीं लूँगा। और दोस्त यही लाइनअप रही तो मैं अपनी टीम में खाबरा, राव, क्रिस्पो, हरेरा, सिवेरियो, सिल्वा और यहाँ से सिंह साहब, इन सात को अपनी टीम में जगह देकर चलाऊं। बाकी हर एक प्लेयर्स का स्टेट्स यहाँ पर आपको मैंने मेंशन किए पिछले सीजन के, क्योंकि इस सीजन में तो अभी इस लीग की शुरुआत हुई है, तो इस सीजन में किसी भी प्लेयर का रिकॉर्ड नहीं मिलेंगे। जैसे कि मैं आपको क्लेटन सिल्वा का रिकॉर्ड दिखा देता हूँ। पिछले सीजन इस टीम के लिए इसने बीस मैच खेले थे और बीस के बीस मैच में इसने स्टार्ट किया था, और जब भी खेला टीम के लिए ऑलमोस्ट हर मैच में नब्बे मिनट खेला और बारह गोल किए थे और एक असिस्ट भी निकाला। तो इसी तरह आप हर एक प्लेयर का स्टेट्स को रीड आउट कर सकते हो, ओके, कि कौन से प्लेयर ने कितने गोल कितना असिस्ट किए। आप महेश सिंह का रिकॉर्ड भी देख सकते हो इस टीम के लिए उन्नीस मैच में दो गोल छः सात असिस्ट निकाले थे। तो दोस्त अब हम बात करते हैं जो सेकंड टीम है जमशेदपुर एफसी, उसकी पॉसिबल लाइनअप क्या है और प्लेयर का स्टेट्स क्या है, तो चलिए नजर डालते हैं। तो दोस्त ये जमशेदपुर एफसी की पॉसिबल लाइनअप है। याद रहे ये इस लीग का पहला मैच है तो लाइनअप में कुछ ना कुछ चेंजेस तो ज़रूर होंगे, मेरा अकॉर्डिंग तो नहीं, लेकिन टीम अपने अकॉर्डिंग जरूर चेंज करेगी। अब हम बात करें गोल कीपिंग सेक्शन, तो रहने इसको मैं नहीं लूँगा। मैंने आपको बताया कि हम दो में से एक गोलकीपर ले सकते हैं, जो कि मैंने पहले ही चूज चूज कर लिया यहाँ से साहब, मतलब सिंह साहब। ओके, अब हम बात करें डिफेंडर सेक्शन, तो यहाँ से लाकरा मेरे हिसाब से खेलेगा लेफ्ट बैक में, और यहाँ से इल्शिनहो एज ए सेंटर बैक खेलते नजर आएगा, और यहाँ से प्रतीक चौधरी के साथ, और यहाँ से आपको लाला मानवा भी खेलते नजर आएगा। तो मेरा एक सजेशन रहेगा, अगर इस टीम की तरफ से किसी डिफेंडर को लेंगे तो यहाँ से हम लाकरा लेकर चलेंगे। ओके, बाकी मैं चारों डिफेंडर को, मतलब तीनों डिफेंडर को ड्रॉप करके गया हूँ। अब हम बात करें राइट मिडफील्डर के तौर पर देखने मिलेगा यहाँ से ऋत्विक, और यहाँ से सेंट्रल मिडफील्डर आपको टाचिकावा, और यहाँ से हाइदेर देखने को मिलेगा, और यहाँ से नॉर नोरेम भी आपको एज ए लेफ्ट मिडफील्ड के तौर पे देखने को मिलेगा। मुझे लगता है कि आज के मैच में सलीस कोविस की भी स्टार्ट कर सकता है, लेकिन चीमा इस टीम की तरफ से बेटर प्लेयर है तो इनको लेकर चलेंगे। पिछले सीजन भी ये इस टीम का टॉप हाईएस्ट गोल गोल टेकर रह चुका है। ओके, तो मेरे हिसाब से यही लाइनअप रही दोस्त। इस लाइनअप के अनुसार हमें हम टीम में लेकर चलना लाकरे, और यहाँ से ऋत्विक ने पिछले सीजन काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था, सेकंड हाईएस्ट गोल टेकर या फर्स्ट हाईएस्ट गोल टेकर था, तो इनको भी लेकर चलेंगे। और यहाँ से चीमा तो ऑब्वियसली इनको इनको भी लेकर चलेंगे। ये तीन वो प्लेयर्स हैं जिनको हमें आज के मैच में इस टीम की तरफ से लेकर चलना ही चलना। और चौथा प्लेयर मैं अगर खेलेगा तो सलीस कोविस मैं अपनी टीम में हंड्रेड एंड टेन परसेंट लेकर चलूँगा, वरना अगर नहीं खेलेगा तो उस कंडीशन में हम टीम में हालदेर को पिक करेंगे। ओके, तो ये मेरी लास्ट चॉइस रहेगी। बाकी हर एक प्लेयर्स का स्टेट्स हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आप रीड आउट भी कर सकते हो हर एक प्लेयर्स का। जैसे कि डैनियल चीमा चुकवो पिछले सीजन इस टीम के लिए 19 मैच खेल चुका है और 19 में से 17 मैच में स्टार्ट किया था, और जब भी टीम के लिए खेला था ना ऑलमोस्ट 80 या 90 मिनट टीम के लिए खेला है और 5 गोल और 2 असिस्ट निकाल चुका है। तो इस तरह पिछला सीजन इसका गया है। ओके, आप यहाँ से ऋत्विक दास का भी रिकॉर्ड देख सकते हो, इसने पिछले सीजन में 18 मैच में 6 गोल स्कोर किए थे। तो इस तरह आप हर एक प्लेयर्स का स्टेट्स को रीड आउट कर सकते हो। तो दोस्त हमने दोनों टीम की पॉसिबल लाइनअप को देखते हुए कुल मिलाकर अपनी टीम में इलेवन प्लेयर्स को जगह बना दी है। इन्हीं इलेवन प्लेयर में से किसको कैप्टन देना है, किसको वाइस कैप्टन देना है, तो चलिए अब हम इस मैच की अपनी फैंटेसी की टीम पर ही नज़र डालते हैं। वीडियो में अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो के जरिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, और वीडियो पर नए हो तो आप कमेंट में न्यू सब्सक्राइबर जरूर लिखना। ओके, तो चलिए अब हम इस मैच की पहले अपनी फैंटेसी की टीम को ही क्रिएट कर लेते हैं। तो दोस्त ये ईस्ट बंगाल और जमशेदपुर एफसी की मेरी एक डेमो टीम है। अब इसमें कैप्टन जो मैंने दिया बहुत सोच समझ के दिया और एकदम बेहतरीन प्लेयर दिया, क्लाइटन सिल्वा, पिछले सीजन का टॉप हाईएस्ट गोल टेकर। अब अगले मैं बोर्जा हरेरा को एज ए वाइस कैप्टन देख चला हूँ। आप सोच रहे होंगे यार इसको किस कंडीशन के अनुसार दे दिया। देखो मुझे सही लगा, मैंने इसका पिछले सीजन का रिकॉर्ड देखा, गोल थ्रेट भी है, असिस्ट करने का चांस रखता है, नब्बे मिनट कंप्लीट खेलता है, अगर गोल नहीं भी करेगा कम से कम तीस पैंतीस पॉइंट तो ऐसे ही दे जाएगा। तो मेरे हिसाब से एक सेफ चॉइस है, भले ही सिलेक्शन लेस हो लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अगर आपको लेना है तो यहाँ से आप चीमा को रख सकते हो वाइस कैप्टन, या सलिस कोविच को रख सकते हो, या ऋत्विक कुमार दास, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर, इन्हें भी रख सकते हो। लेकिन जो मुझे सही लगा मैंने उन्हीं को रखा है। लेकिन इस टीम में कोई भी चेंजेस होंगे तो लाइनअप आने के बाद आपको इस मैच की फाइनल टीम टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक है टॉप के कमेंट में, वीडियो डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट में।